4 अप्रैल 2023 को देश भर में 24वें तीर्थंकर महावीर महावीर की जयंती मनाई गई है। इनका संबंध किस धर्म से? देखिएगा हिस्ट्री प्लस CurrentAffairs आपके सामने है। अगर पूछूं आपसे mahavir swami, लिखिएगा mahavir swami की बात करूं अगर आपसे, महावीर जो स्वामी है वो छापना दोस्तों, इनका बचपन का नाम क्या है? इन्हें वर्धमान भी कहते हैं, इन्हें जिन भी कहते हैं। छापना, इन्हें वर्धमान भी कहते हैं, जिन भी कहते हैं। मतलब दोस्तों आपके इच्छाओं को जीतने वाला क्या है? वो जिन mahavir swami है। तो वर्धमान है, जिन है, ये लिखिएगा। ये जैन धर्म के 24वें तीर्थंकर कौन थे? ये जैन धर्म के अंतिम या फिर 24वें तीर्थंकर कौन थे? वो mahavir swami थे। अगर पूछूं आपसे कि जो mahavir swami है इनका जन्म पूछे आपसे कब हुआ था, लिखना आपके चैत्र शुक्ल, चैत्र शुक्ल जो आपके दोस्तों चैत्र शुक्ल जो 13 है इनको इनका जन्म हुआ था। ये आपको जाना है चैत्र माह में शुक्ल पक्ष के अंदर जो 13वीं तारीख है उस दिन ध्यान रखिएगा mahavir swami का जन्म किया गया। जो mahavir swami है इनका जन्म कब हुआ है? चैत्र माह के शुक्ल पक्ष के 13वीं जो है इनका जन्म किया गया है। पूछूं आपसे दोस्तों कहां पर हुआ है? कुंडल ग्राम बिहार जो है छापना, कुंडल ग्राम बिहार जो है यहां पर इनका जन्म हुआ है। कुंडल का कुंडल ग्राम बिहार जो है यहां इनका जन्म हुआ, ध्यान रखिएगा। अगर पूछे आपसे पिता कौन थे छापना दोस्तों, पिता थे सिद्धार्थ। कौन थे? पिता थे सिद्धार्थ, ये भी आपको ध्यान रखना है। mahavir swami दोस्तों पूछूं आपसे ये जैन धर्म के थे, आपको ध्यान रखना है। 24वें तीर्थंकर थे। पांच दोस्तों पूछूं आपसे जैन धर्म के पांच सिद्धांत कौन से लिखना आपके जैन धर्म के पांच सिद्धांत अगर पूछे जाए आपसे लिखना आपके, एक तो सत्य हो गया, सत्य हो गया है, एक अहिंसा हो गया, सत्य अहिंसा, एक लिखिएगा अस्तेय, क्या हो गया है? अस्तेय हो गया है। मतलब दोस्तों क्या हो गया आपके? चोरी नहीं करना, क्या हो गया है आपके दोस्तों अस्तेय लिखिएगा आपके अस्तेय रसगुल्ला क्या हो गया आपके अगर पूछे, एक अस्तेय हो गया है, एक है अपरिग्रह, कौन सा हो गया है? अपरिग्रह। मतलब दोस्तों आपके जितना जरूरी है उतना ही संग्रह करना, जो आपके जरूरी नहीं है उसको संग्रह नहीं करना है, ठीक है। इसके अलावा ब्रह्मचर्य, कौन सा दोस्तों? ब्रह्मचर्य हो गया है। तो अगर पूछूं आपसे mahavir swami ने इन पांचों में से किसको जोड़ा दोस्तों ना, mahavir swami जो है इन्होंने इन पांचों में से ब्रह्मचर्य को जोड़ा है, ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है, ठीक है। तो पांच सत्य कौन से हो गए? सत्य, असत्य, सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य, ये पांच है। महावीर जो स्वामी दोस्तों इन्होंने ब्रह्मचर्य शब्द जो है इसको जोड़ा है, ये आपको थोड़ा नोट करना है। त्रिरत्न पूछूं आपसे लिखना तो अगर पूछे त्रिरत्न कौन से जैन धर्म के लिखिएगा, वह है सम्यक लिखना आपके सम्यक दोस्तों सम्यक ज्ञान हो गया है, सम्यक दृष्टि हो गई है, सम्यक ज्ञान, सम्यक चरित्र छापना, सम्यक ज्ञान है। तो कौन कौन से त्रिरत्न है? सम्यक ज्ञान हो गया रसगुल्ला, सम्यक दोस्तों चरित्र हो गया है, और सम्यक दर्शन छापना, सम्यक दर्शन हो गया है। ये तीन नोट कीजिएगा, ये तीन जो है क्या है, ये त्रिरत्न आपको जाना है। सम्यक ज्ञान, सम्यक चरित्र, सम्यक दर्शन नोट कीजिएगा, ये त्रिरत्न है जो आपकी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। चलिएगा अगर पूछे आंसर क्या है इसका, जैन धर्म ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर आपसे पूछे दोस्तों अभी हाल ही में, याद करो दोस्तों अभी हाल ही में एक स्थान बड़ा चर्चा में था दोस्तों, पार्श्वनाथ छापेगा दोस्तों। अगर पूछूं आपसे अभी हाल ही में पार्श्वनाथ जो पहाड़ी है ये बड़ी दोस्तों चर्चा में थी, और कहां पर स्थित लिखना आपके, ये जो पहाड़ी थी दोस्तों ये झारखंड के अंदर, कहां पर स्थित है? झारखंड के अंदर स्थित है। और याद कीजिए पार्श्वनाथ कौन थे? पार्श्वनाथ छापना, ये दोस्तों आपको कौन थे आपके? पार्श्वनाथ जो है वो जैन धर्म के तीर्थंकर थे। इन्हें बोलते हैं सांपों का देवता, लिखिएगा, इन्हें कहते हैं सांपों का देवता, ये भी आपको थोड़ा ध्यान रखना है, ठीक है। तो पार्श्वनाथ पहाड़ी पूछे झारखंड में थी, पार्श्वनाथ कौन है? जैन धर्म के तीर्थंकर हैं, इन्हें सांपों का देवता कहते हैं, ये भी आपको थोड़ा नोट कर लेना चाहिए। आगे आइएगा, अभिधम्म चक्र पूछूं आपसे, अभिधम्म चक्र याद करो दोस्तों, जो आपके भगवान बुद्ध थे ना, महात्मा जो बुद्ध थे, लिखिएगा, जो महात्मा बुद्ध थे, इन्हें छापे दोस्तों, इन्हें जो है जहां पर दोस्तों आपके जहां पर इन्होंने पहला उपदेश दिया था उसे कहते हैं अभिधम्म चक्र। और कहां पर दिया रसगुल्ला? सारनाथ के अंदर दिया है, ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है, ठीक है। महापरिनिर्वाण अगर दोस्तों पूछूं आपसे सर्वाधिक जो उपदेश कहां पर दिए, सर्वाधिक उपदेश छापेगा ये दिए श्रावस्ती, कहां पर दिए? श्रावस्ती में दिए, ये भी आपको नोट कर लेना चाहिए, ठीक है। अगर पूछे आपसे तेईसवें तीर्थंकर लिख लो, इनसे जो mahavir swami है ना, इनसे जस्ट पहले वाले कौन थे? पार्श्वनाथ थे, ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है, ठीक है। अगर पूछूं आपसे महापरिनिर्वाण छापना, जो महात्मा दोस्तों बुद्ध ने छापना, इन्हें जहां पर मोक्ष की प्राप्ति होती है, इन्हें मोक्ष की जो प्राप्ति होती है वो कहां पर हुई रसगुल्ला? ये होती है कुशीनगर। कहां होती है? कुशीनगर में होती है, ये आपको ध्यान रखना है। और mahavir swami जी को कहां पर होती है? कमेंट बॉक्स में छाप बताइएगा। पूछो आपसे महावीर जो स्वामी है, महावीर जो स्वामी है, इन्हें कहां पर होती है, ये कमेंट बॉक्स में आपको बता देना है। आगे देखिएगा, पहली बौद्ध संगति का जो आयोजन है वो कहां पर हुआ? याद कीजिएगा राजगृह दोस्तों, कहां पर हुआ है? राजगृह जो है पहली बौद्ध संगति का आयोजन किया गया है। चौथी का पूछूं आपसे कुंडलवन कश्मीर कहां हुआ है? कुंडलवन कश्मीर जो है चौथी का आयोजन हुआ है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बताओ सेकंड का कहां पर हुआ है और थर्ड का कहां पर हुआ है, गोली की तरह छापेगा। चार बौद्ध संगति हुई है। मैं पूछूं आपसे पावापुरी लिख लो, mahavir swami पूछूं आपसे लिखना, इनका कहां पर हुआ है? mahavir swami जी का पावापुरी छापे, पावापुरी जो है यहां पर हुआ, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। महात्मा बुद्ध पूछूं आपसे कुशीनगर ध्यान रखिएगा, और mahavir swami पूछूं आपसे पावापुरी। और जो महात्मा बुद्ध हैं इनका जन्म कहां हुआ है ये भी आपको बताना है। ये बड़ा कंफ्यूजन होता है दोस्तों भाई साहब इसमें, mahavir swami का कहां पर हुआ? कुंडलग्राम बिहार के अंदर हुआ है। और आपके पूछूं आपसे मोक्ष की प्राप्ति कहां पर हुई है? पावापुरी के अंदर हुई है। अगर रसगुल्ला पूछे आपसे महात्मा बुद्ध जो है इनको मोक्ष कहां पर मिला? कुशीनगर के अंदर मिला है। अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों आपके महात्मा जो बुद्ध हैं इनका जन्म कहां पर हुआ? लुम्बिनी छापेगा, लुम्बिनी छापे, लुम्बिनी नेपाल जो है यहां पर इनका जन्म हुआ है, ये भी आपको थोड़ा ध्यान रखना है, ठीक है। सवाल पूछा मैंने आपसे, सेकंड बौद्ध संगति जो है, सेकंड पूछो कहां पर हुई है, थर्ड पूछो कहां पर हुई है। सेकंड छापना वैशाली में हुई है और थर्ड छापेगा पाटलिपुत्र जो बिहार है हमारा, यहां पर थर्ड हुई है। ये आपको थोड़ा ध्यान रख लेना है, ठीक है।